हेलो बच्चों, welcome to the S P Sharma classes. <clears throat> चलो भाई बच्चों, यहाँ पे हम आपके साथ एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। एक बच्चे का क्वेश्चन आया है, उसने डाउट पूछा है कुछ, उस क्वेश्चन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन है C++ का, इसमें पॉइंटर की ट्रिक्स हैं कुछ, उसके बारे में हमें यहाँ पे समझना है। देखो जैसे क्वेश्चन है, क्वेश्चन में कहा है एक फंक्शन है हमारे पास वॉइड शो नाम से, एक फंक्शन है वॉइड शो नाम से। इस फंक्शन में दो पैरामीटर पास किए गए हैं, एक इंटीजर टाइप का पॉइंटर है जिसका नाम x है और एक इंटीजर टाइप का वेरिएबल है जिसका नाम y है। अब इस फंक्शन के अंदर जो कोड लिखा हुआ है वो कोड इस तरह से है कि y में y plus 10 कर दिया गया है, यानी y की वैल्यू में हमने 10 ऐड कर दिया है। दूसरा जो है इसमें स्टेटमेंट इस तरह से लिखा है कि star of x equal to star of x plus y कर दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पे एक रिटर्न स्टेटमेंट लिखा है और रिटर्न में कुछ नहीं लिखा, इसी तरह से सेमीकोलन लगा हुआ है, ठीक है। फिर हमारे पास एक मेन फंक्शन है इंट मेन, और मेन फंक्शन से क्या किया गया है कि दो वेरिएबल लिए गए हैं, इंट a equal to जो है 21 है और b equal to जो है वो 23 है, ठीक है। ये दो वैल्यू ली हुई है। फिर इस शो फंक्शन को कॉल किया गया है और शो फंक्शन को इस तरह से कॉल किया गया है कि शो में सबसे पहले ampersand of b comma a किया गया है और फिर शो के अंदर जो है ampersand of a comma b किया गया है और इसके बाद जो है हमें यहाँ पर सी आउट कराना है a plus b को। A plus b की वैल्यू क्या होगी और यहाँ पे लास्ट में रिटर्न 0 लिखा हुआ है, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आउटपुट आपको बताना कि a plus b की वैल्यू क्या होगी, ये हमें यहाँ पे समझना है। तो देखो बच्चों, जैसे ये क्वेश्चन दिया गया है तो इस क्वेश्चन के अंदर जो है किस तरह से हम यहाँ पे इसको सोल्व करेंगे। सबसे पहले बच्चों को कंफ्यूजन ये है कि सर ये यहाँ पे रिटर्न लिखा हुआ है और यहाँ पे इसका रिटर्न टाइप वॉइड दिया हुआ है, तो क्या ये प्रोग्राम सही है या नहीं, क्या इसमें एरर है, ये हमें सबसे पहले समझना है। तो देखो अगर यहाँ पे खाली रिटर्न लिखा हुआ, इसमें return 0, return a, return b, return x, return y ऐसे कुछ नहीं लिखा, तो इसमें खाली रिटर्न लिखा हुआ है। तो अगर वॉइड के साथ आप यहाँ पे रिटर्न लिख रहे हो तो ये प्रोग्राम चल जाएगा, कोई एरर नहीं। अगर ये स्टेटमेंट नहीं भी लिखोगे तब भी प्रोग्राम चलेगा और सेम ही आउटपुट आएगा। आपने रिटर्न लिखा लेकिन रिटर्न कराया कुछ नहीं है, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट जो है आपके पास ऑप्शनल हो गया, इससे आपके आउटपुट पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। ठीक है, अगर यहाँ पे आप लिख देंगे रिटर्न के आगे 0 लिख दो, x लिख दो, y लिख दो, तो गलत हो जाएंगे, ये आप नहीं लिख सकते हो। ठीक है, अब यहाँ पर हम समझेंगे बेटा कि किस तरह से, तो देखो जब भी आपको पॉइंटर के क्वेश्चन करने हैं तो मैंने आपको बताया था कि आप सबसे पहले क्या करेंगे, पॉइंटर के क्वेश्चन करने के लिए एक जो है फंक्शन जो है उनके एरिया बना लेंगे। एक हमारे पास मेमोरी एरिया मान लिया मेन के लिए बना लिया हमने, और एक जो है हम यहाँ पर बना लेते हैं अपना शो फंक्शन के लिए। ठीक है, अब ए फंक्शन में दो वेरिएबल है, ए और बी। वो मेन फंक्शन में दो वेरिएबल है, ए और बी। तो ये वेरिएबल जो है हम यहाँ पर बना लेते हैं। ए वेरिएबल है उसके अंदर क्या लिखा हुआ है 21, बी वेरिएबल है उसके अंदर क्या लिखा हुआ है 23। अब यहाँ पे ए और बी का एड्रेस भी यूज किया गया है, ए और बी का एड्रेस भी यूज किया हुआ, तो हम इनको किसी मेमोरी लोकेशन पे ए को 100 पे और बी को 200 पे स्टोर कर देते हैं। ठीक है, ये हमने इस तरह से कर दिया। अब 100 है, 100 के अंदर x और y दिए हुए हैं, तो हम यहाँ पर एक x ले लेते हैं और एक y ले लेते हैं। ये हमने इस तरह से कर लिया है। ठीक है, अब देखो मेन से शुरुआत होगी, तो मेन में यहाँ पे a की वैल्यू 21 है वो हमने लिख दी, b की वैल्यू 23 है वो भी लिख दी। अब पहले ये वाला स्टेटमेंट जो है एग्जीक्यूट होगा, इसके अंदर 100 को कॉल किया गया है और जो है हमारे पास फर्स्ट पैरामीटर है एड्रेस ऑफ b, यानी यहाँ पर जो है हमारे पास int star x equal to ampersand of b हो जाएगा। b का एड्रेस x में हमें स्टोर करना है। b का एड्रेस कितना है 200, तो 200 आप यहाँ पर स्टोर कर दो। ठीक है, सिंपल सी बात। फिर a जो है इसमें y में पास किया गया है, नॉर्मल वेरिएबल है तो नॉर्मल वेरिएबल हमारे पास जाएगा, तो यानी integer y equal to a लिखना है। तो a की वैल्यू कितनी है 21 है, तो a की वैल्यू 21 है, एम परसेंट ऑफ b हमारे पास 200 था, तो ये 200 तो हमारे पास x में चला गया, और a की वैल्यू 21 है, ये हमारे पास y में चली जाएगी यहाँ पर। ठीक है, इतना समझ में आ गया यहाँ तक सभी को। अब देखो बेटा ये स्टेटमेंट हम एग्जीक्यूट करेंगे, y equal to y plus 10 वाला स्टेटमेंट। तो y equal to y plus 10 जब आप करोगे, y equal to y plus 10, तो y की वैल्यू कितनी है हमारे पास 21 है, तो 21 प्लस 10 हो गया, कितना हो गया 31 हो गया।
अब है star of x equal to star of x plus y। Star of x का मतलब क्या है, x के अंदर एक एड्रेस मिलेगा, उस एड्रेस पे एक वेरिएबल होगा, उस वेरिएबल की वैल्यू की बात करी है, ठीक है। <clears throat> तो मतलब एड्रेस पे जो वैल्यू है, एड्रेस पे जो वैल्यू हमारे पास आ रही, एड्रेस पे जो वेरिएबल है उसकी वैल्यू है हमारे पास 23। तो स्टार ऑफ एक्स मतलब 23, ये स्टार ऑफ एक्स इस वाले बॉक्स को डिनोट कर रहा है, तो ये 23 हो गया। और y की वैल्यू हमारे पास 31 है, तो ये हो गया हमारे पास 54। तो मतलब इस वाले बॉक्स में 23 की जगह आपको क्या करना है, 54 करना है, ठीक है। और y वाले बॉक्स में आपको क्या करना है, y की जगह 21 की जगह 31 करना है। तो ये हमारे पास पहली बार जब हमने कॉलिंग करी शो फंक्शन को, तो ये हमारे पास आउटपुट आए हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास रिजल्ट हो गया। अब सेकंड टाइम हम कॉल करेंगे इसको तो क्या होगा वो हम समझ लेते हैं, ठीक है। दोबारा से जब हम कॉल करेंगे तो यहाँ पर जो है इस बार हमारे पास चेंजेस होंगे कुछ। किस तरह से चेंजेस होंगे वो समझ लेते हैं। यहाँ पर बेटा जब हम पास कर रहे हैं पहला पैरामीटर वो है m% of a, ठीक है। मतलब मैं यहाँ पर जो है पेन का कलर चेंज कर लेता हूँ, रेड कलर में ही ले लेते हैं। तो इस बार आप समझे, इस बार क्या होगा, x है और y है हमारे पास, ठीक है। X और y ये है हमारे पास। अब x में जो जा रहा है वो m% of a जा रहा है, यानी a का एड्रेस, a का एड्रेस कितना है, 100 है, तो ये 100 जा रहा। और y के अंदर क्या जा रहा है इस बार, b की वैल्यू जा रही है। B की वैल्यू कितनी है, b की वैल्यू है 54, ठीक है। B की वैल्यू हमारे पास यहाँ पे 54 हो चुकी है, तो y के अंदर b की वैल्यू गई है 54। समझ आ गया इतनी बात, ठीक है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। यहाँ पर लिखा y equal to y plus 10, तो y equal to y plus 10 जब आप करोगे, y की वैल्यू है 54, तो 54 प्लस 10 करोगे आपके पास आएगा 64। फिर star of x equal to star of x plus y करोगे तो स्टार ऑफ x मतलब x के अंदर अब 100 है, 100 पे वेरिएबल a है, a की वैल्यू है 21, तो 21 प्लस 64 यानी हमारे पास हो गया 85, ठीक है। तो यहाँ पर 85 यानी स्टार ऑफ x किसको डिनोट कर रहा है, इस वाले बॉक्स को, तो इस वाले बॉक्स में हमारे पास हो जाएगा 85 और इस वाले बॉक्स में हमारे पास हो जाएगा 64।
ठीक है, अब देखो बेटा ये कॉलिंग हमारे पास दोनों होगी। अब हमें ए और बी ऐड करने हैं, हमें एक्स वाई से मतलब नहीं, ऐड करना ए और बी। ए वाले बॉक्स में क्या लिखा हुआ है, ए वाले बॉक्स में 85 लिखा हुआ है और बी वाले बॉक्स में क्या लिखा हुआ है, 54 लिखा हुआ है। तो 85 और 54 को ऐड कर देंगे तो 139 आ गया। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर हो गया है, इस क्वेश्चन का आंसर बेटा होगा 139, ये हमारे पास आंसर हो जाएगा। ठीक है, आप सभी को समझ आ गया होगा वैसे अच्छे से। <clears throat> ठीक है, अगर किसी को कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।